एटीएस ने आठ संदिग्ध आतंकियों को दबोचा। आतंकी नेटवर्क को बढ़ाने के लिए कर रहे थे काम। आतंक के प्लान को डिकोड करने में। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बिफोर मूविंग फॉरवर्ड सबसे पहले thank you, thank you so much जो लोग हमारी वीडियोस को देखते हैं और हमारी वीडियोस के कंटेंट को पसंद करके Hechnkay को फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं। Thank you, thank you so much. जो लोग Hechnkay से जुड़े हुए हैं उन लोगों को शायद ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा कि मैं एक news anchor हूँ, यानी कि एक जर्नलिस्ट हूँ। और जर्नलिस्ट का ख्याल आते ही बहुत सी चीज़ें दिमाग में आती हैं कि बहुत चैलेंजिंग फील्ड है, वाकई है भी कि फील्ड पर जाना, रिपोर्टिंग करना, अगर आप स्टूडियो में हैं तो हैवी हैवी लाइट्स के बीच में बैठ करके बुलेटिन करना, एंकरिंग करना, ज़्यादा makeup करना, ये सारी चीज़ें सच तो हैं, लेकिन इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने बच्चों को रोकना इस फील्ड में आने के लिए, जर्नलिज्म में आने के लिए, ये बहुत गलत है। जो आपके बच्चे चाहते हैं उन्हें वो करने दीजिए। बहुत से पेरेंट्स हैं वो ऐसा भी सोचते हैं कि ज़्यादा makeup करना पड़ता है तो इसकी वजह से skin ख़राब हो जाती है, जल्दी skin ख़राब हो जाती है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये सोचना काफ़ी हद तक ठीक तो है, लेकिन अगर makeup को remove करने की सही प्रक्रिया आपको पता हो, सही प्रोसीजर आपको पता हो, तो फिर आपकी skin ख़राब नहीं होगी। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि आपकी skin की डीप क्लिनजिंग कैसे की जानी चाहिए। और इस वीडियो में अगर आप अंत तक बने रहेंगे, एंड तक आप बने रहेंगे, तो मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा Formula जो ना सिर्फ makeup को remove करेगा, बल्कि अगर आप उसको डेली रूटीन में भी अपनाएंगे तो आपकी skin ग्लो करेगी और जो आपकी skin की इम्प्योरिटीज होगी वो दूर हो जाएगी। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आपको वो Formula जल्द पता लगेगा। हेलो वंस अगेन, तो मेरे बुलेटिन ख़त्म हो चुके हैं और वक्त हो चला है इस makeup को remove करने का। और मेरी वीडियो भी इसी पर थी कि आखिरकार कैसे आ, makeup को remove करने की सही technique क्या है। इनिशियली जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको ऐसे चार से पाँच कॉटन पीसेस लेने हैं और इनको गीला करना है। वाटर स्प्रे की आपको ज़रूरत पड़ेगी, इसके अलावा आपको ज़रूरत पड़ेगी क्लिनजिंग मिल्क की और जॉनसन्स बेबी ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी, और इसके अलावा आपको ज़रूरत पड़ेगी रोज़ वाटर की, टोनर की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब शुरुआत करते हैं। हाँ, और आपको एक हेयर बैंड की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जब मैं makeup remove करती हूँ तो उस दौरान अगर बाल मुंह पर आए तो फिर उसकी वजह से प्रॉब्लम होती है काफ़ी ज़्यादा और वो सही से हो नहीं पाता क्लीन।
तो कॉटन पीसेस को पहले गीला कर देना। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको जॉनसन्स बेबी ऑयल का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर कोई भी ऑयल जो कि आपकी स्किन को सूट करता हो। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको ये यूज़ करना चाहिए, क्लिनजिंग मिल्क यूज़ करना चाहिए। मेरी स्किन उतनी ऑयली नहीं है तो इसलिए मैं क्लिनजिंग मिल्क का इस्तेमाल कर रही हूँ। क्लिनजिंग मिल्क को सबसे पहले क्या करेंगे, क्योंकि आप मेरा makeup देख पा रहे हैं, मेरी आईज़ पर और मेरे लिप्स पर थोड़ा सा ज़्यादा makeup है, तो पहले एक ऐसे कॉटन पीस का लेंगे और उसके बाद इस पर थोड़ा सा ऐसे क्लिनजिंग मिल्क लेंगे और इसको ऐसे स्प्रेड करके सिर्फ आईज़ को निकाल लेंगे। आईज़ के ऊपर जो शेडो लगा हुआ है उसको remove कर लेंगे। इससे होता क्या है कि अगर मैं पूरे पर ये क्लिनजिंग मिल्क को अप्लाई करूँगी तो फिर वो पूरा काजल मुंह पर फैल जाता है और उसकी वजह से ये जो डार्क सर्कल्स हैं वो बन जाते हैं और वो पूरी आईज़ काली हो जाती है। तो इससे क्या होता है, ये सिर्फ उतने एरिया को कवर करता है जितना कि मुझे remove करना है, टारगेट एरियाज को ही लेता है ये। तो मैंने लिप्स पर से लिपस्टिक भी remove कर ली है। अब अपने फेस को थोड़ा सा हम गीला करेंगे, थोड़ा सा हम लेंगे क्लिनजिंग मिल्क, इसको दोनों हाथों से रब करना है। ये माइट भी थोड़ी सी अजीब लग सकती है लेकिन आ, यही सही वे है निकालने का। अच्छा, बहुत लोग होते हैं ना, वो अपने फेस के साथ बहुत ज़्यादती करते हैं और बहुत तेज़ तेज़ रब करते हैं। ये कहा भी जाता है कि आपकी जो फेस की स्किन होती है वो आपकी बॉडी की स्किन से अलग होती है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो उसको उसी तरह से हमें ट्रीट करना चाहिए। बहुत हल्के हाथों से, इन तीन फिंगर्स से, इन तीन फिंगर से बहुत हल्के हाथों से ऐसे सर्कुलर मोशन में हमको ऐसे करना है। और जहाँ जहाँ पर आपका फाउंडेशन लगा है उन एरियाज पर इसको ऐसे सर्कुलर मोशन में बहुत हल्के हाथ से ऐसे घुमाना है हाथ। ये देखिए, मेरा जो बेस मैंने लगाया था वो मेरा निकलने लगा है इजीली। अगेन हम इसको कॉटन को लेंगे, पहले अपनी फिंगर्स को क्लीन कर लेंगे सो that कि दोबारा से वो ना हो। अगेन कॉटन पीस लेंगे और इसको बहुत प्यार से, बहुत जेंटली इसको remove करना है। आपका फेस बहुत ज़्यादा नाजुक होता है आपकी और बॉडी पार्ट्स की अगर हम कंपैरिजन में करें देखें तो, तो इसलिए बहुत प्यार से इसको निकालना है। बहुत से लोग होते हैं, मैं आपको फॉर एग्जांपल बताती हूँ, बहुत से लोग होते हैं उसको ऐसे ऐसे करके निकालते हैं, ये गलत है, क्योंकि इसकी वजह से क्या होता है, आपको रैशेज पड़ जाते हैं और वो पैच छोड़ देते हैं, तो वो अलग ही दिखता है, फिर गंदा लगता है। तो इसलिए बहुत प्यार से ऐसे कीजिए।
क्योंकि मैंने नेक एरिया भी कवर किया था सुबह फाउंडेशन में, आपने देखा होगा वीडियो में, तो इसलिए थोड़ा सा नेक पर भी हम इसको कर लेते हैं। वैसे तो एक बार ही सफिशिएंट रहता है क्लिनजिंग मिल्क को लेकर के हाँ, फेस पर मसाज करना, बट मैं दो बार करती हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा अच्छे से होगा। तो दूसरी बार बहुत थोड़ा सा क्लिनजिंग मिल्क ले, और ये खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए मैं <laughs> दूसरी बार करती हूँ। तो एक बार और करेंगे इसको क्लिनजिंग मिल्क से। ओ, ओ। इसलिए कॉटन को गीला करना ज़रूरी है। तो मैंने सूखी साइड से उसको किया तो सारी कॉटन मेरे मुंह पर चिपक गई थी। अब इसके बाद जो सेकंड स्टेप होता है वो रहता है आपको कोई भी एलोवेरा जेल लेना है। मेरे पास इनिस्फ्री का एलोवेरा जेल है, उसको हल्का सा लेना है हाथ में और एक बार उससे भी अच्छे से मसाज कर लेना है फेस को, क्योंकि बहुत सी ऐसे पार्टिकल्स रह जाते हैं हमारे खुले हुए पोर्स में। तो अभी मैंने अपने फेस को क्लिनजिंग मिल्क से और एलोवेरा जेल से क्लीन कर लिया है। अभी हमारी आईज़ का एरिया रहता है, अभी आपको देख कर के लग रहा होगा कि आईज़ भी क्लीन हो गई है, लेकिन मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि एक्चुअली आईज़ क्लियर नहीं हुई है। अभी भी उसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश रहती है, काजल रह जाता है। अगर आपके पास पेट्रोलियम जेली है तो वो और ज़्यादा अच्छी है। पेट्रोलियम जेली को अपनी उंगलियों पर लेकर के उसको सर्कुलर मोशन में अगर आप घुमाएंगे तो आप देखेंगे, क्योंकि अभी मेरे को पेट्रोलियम जेली नहीं मिल रही है, तो ये ईयरबड को मैं थोड़ा सा ऑयल में डिप करूँगी और उसके बाद ये देखिए जहाँ जहाँ पर हम काजल लगाते हैं, मस्कारा लगाते हैं, वहाँ वहाँ पर मैं इस ईयरबड को हल्के हाथों से लगाऊंगी। सी, है ना, तो वही रह जाता है थोड़ा सा, हमें लगता है कि क्लीन हो गया, लेकिन ये इन्हीं इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों पर हमें ध्यान देना है। अब उसके बाद अभी आपको मैंने एक फॉर्मूले की भी मैंने वीडियो में जिक्र किया था, वो Formula भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आपको ये वीडियो एंड तक देखनी है उसके लिए। अब टोनर आप लेंगे, कोई भी टोनर आप ले सकते हैं, लोटस का आ, या फिर लैक्मे का, कोई भी टोनर आप ले सकते हैं। तो टोनर को अगेन, अच्छा डायरेक्ट टोनर आप अप्लाई नहीं कीजिएगा, उसकी वजह से आपकी आंखों को वो जल सकता है, चुभ सकता है और आपकी skin को भी छिल सकता है। तो उसी तरह से ही कॉटन के पीस को लीजिए, उसको पानी से पहले थोड़ा सा गीला कीजिए, उसके बाद ऐसे इसको स्प्रे कीजिए और टोनर को ऐसे कीजिए, टोनर को अप्लाई करें। को अप्लाई करने के बाद थोड़ा सा फेस को सांस लेने के लिए छोड़ दें, क्योंकि जैसे मैंने makeup सुबह से किया हुआ था तो मेरी skin को थोड़ा सा सांस नहीं आ रहा था, इसलिए अभी थोड़ा सा छोड़ दे। पानी वानी पीजिए, पानी skin के लिए बहुत अच्छा होता है। आपको अपनी skin को क्लियर करने के लिए, रखने के लिए पानी खूब सारा पीना है, तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। तब तक क्या है ना, आपकी skin को थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा। अभी गुलाब जल लीजिए, गुलाब जल को ऐसे पूरे फेस पर छोड़ दीजिए, हल्के हाथों से टैप करना है। तो लास्ट मैंने रोज़ वाटर अप्लाई किया था। और हमेशा ये ध्यान रखना कि जब भी आप अपने फेस को क्लीन करते हो तो अपने फेस को थोड़ा सा टाइम देना, अ, बेशक 10 से 15 मिनट का। और मैंने 10 से 15 मिनट खुद को दिए, तब तक मैंने कपड़े वपड़े चेंज कर लिए, मैं दोबारा से आई हूँ। और अब उसके बाद जो नेक्स्ट रहने वाली है, अ, प्रोसीजर, वो मैं आपको बता देती हूँ। ये एलोवेरा जेल आप लीजिए ऐसे, और उसके बाद इसको जेंटली रब करना अपने फेस पे और पूरे एरिया को कवर करना है। बेसिकली ये क्या है कि आपके जो पोर्स खुल जाते हैं आपकी skin को क्लीन करने के बाद, ये उसको लॉक करने के लिए होता है। अब आपने ये एलोवेरा जेल लगा लिया है, उसके बाद आपको लगाना है टोनर, टोनर नहीं सॉरी सीरम, हो जाती है गलती, उन्नति देख रही है ना मुझे इसलिए। और पूरे फेस में ऐसे सीरम लगा लेना है। अच्छा, एक चीज़ और, बहुत से लोग होते हैं अपने फेस पर सीरम लगाने के बाद कुछ नहीं लगाते। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है याद रखने के लिए वो ये कि सीरम के बाद हमेशा अपनी skin को लॉक करने के लिए मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और इसके लिए तीन मिनट का टाइम है। तीन मिनट के अंदर ही आपको सीरम के बाद मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना चाहिए। तो अभी जैसे मुझे बाहर जाना है तो मैं अपने फेस पर सनस्क्रीन लगाऊंगी, ये मॉइस्चराइज़र का भी काम करेगा और ये सबसे आखिरी स्टेप है। और जिस फॉर्मूले का आप इंतज़ार कर रहे हैं, जिसके बारे में मैंने अपनी वीडियो की शुरुआत में जिक्र किया था और मैंने बोला था कि अगर आपको makeup नहीं remove करना और आपको अपने फेस पर ग्लो लाना है, अगर आप उस फॉर्मूले को अपनाएंगे तो उस फॉर्मूले से आपके फेस की जो इम्प्योरिटीज़ होगी वो दूर हो जाएगी। makeup remove करने के लिए भी वो Formula काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। वो Formula मैं आपको बताने वाली हूँ। मेरी सारी जो makeup remove करने की प्रोसीजर है वो ख़त्म हो चुका है। जिस फॉर्मूले का मैं जिक्र कर रही थी उसका नाम है सी टी एम। आपको लग रहा होगा कि सी टी एम कोई प्रोडक्ट है, नहीं, सी टी एम कोई प्रोडक्ट नहीं है। ये एक फुल फॉर्म है, क्लीनिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। सबसे पहले मैंने क्लिनजर से अपने फेस को क्लीन किया, क्योंकि मेरा जो ये टी जोन एरिया है वो ऑयली है, इसलिए मैंने क्लिनजिंग मिल्क का इस्तेमाल करा। अगर मेरा पूरा फेस ऑयली होता तो भी मैं क्लिनजिंग मिल्क का ही इस्तेमाल करती, लेकिन अगर मेरा पूरा फेस ड्राई होता तब मैं ऑयल का इस्तेमाल करती। इसलिए मेरा टी जोन एरिया ऑयली है तो इसलिए मैंने ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया, मैंने क्लिनजिंग मिल्क का इस्तेमाल किया। फिर उसके बाद मैंने अपने फेस को टोनर से पूरे फेस को क्लीन किया और उसके बाद मैंने मॉइस्चराइज़र करा। तो ये सी टी एम अगर आप अपनी डेली लाइफ में अपनाएंगे, हर रोज़ सी टी एम करेंगे, तो आपके फेस की जो इम्प्योरिटीज़ होगी वो दूर हो जाएगी और आप एक हफ्ते के बाद ही देखेंगे कि आपके फेस में जो इम्प्योरिटीज़ थी, जो जगह जगह पैचेस दिखते थे, वो पैचेस दिखने बंद हो जाएंगे और आप अपने skin पर काफ़ी ज़्यादा अंतर देखेंगे और आपकी skin जो होगी वो काफ़ी ज़्यादा ग्लो भी करेगी। तो आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताना। कुछ गलतियां अगर मेरी होंगी तो आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। और इसके अलावा इस तरह की वीडियोस मैं लेकर के आती रहूँगी। मेरे फ्रेंड्स अभी मुझे परेशान करें तो मुझे वाइंड अप करना होगा। तो बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में।